आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो भी हमारे बीए फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर के छात्र हैं, जिनको Geography यानी कि भूगोल का पेपर देना है, उनके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज की इस वीडियो में बात करेंगे Geography यानी भूगोल के most important question and answer के बारे में। आज की इस वीडियो में जितने भी प्रश्न होने वाले हैं, सारे के सारे MCQ यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होने वाले हैं, क्योंकि कुछ यूनिवर्सिटियों में परीक्षाएँ जो है ना वो ऑब्जेक्टिव बेस पे होने वाली हैं, कुछ इस प्रकार जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं। ठीक है, एक क्वेश्चन चार ऑप्शन। तो चलिए वीडियो को वीडियो को शुरू करते हैं बिना देरी की। और ये आपका अपना चैनल है तो आप लोग को वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, क्योंकि हम आपकी एग्जाम की तैयारी इस बार बेहतर तरीके से करा रहे हैं और इस बार गारंटी ले रहे हैं कि आपको हम टॉप कराएंगे अगर आप हमारे नियम को फॉलो करेंगे तो। पहला प्रश्न है कि प्रथम श्रेणी का उच्चावच क्या है। ठीक है, तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आपको सिलेक्ट करना है कि प्रथम श्रेणी के उच्चावच कौन है, महाद्वीप एवं महासागरीय बेसिन है, या फिर अपक्षय अपरदन एवं निक्षेपण जनित स्थल रूप है, या फिर पर्वत पठार एवं मैदान है, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं है। ठीक है, तो पहले आपको ध्यान देना कि भाई उच्चावच होता क्या है। ठीक है, प्रथम श्रेणी का उच्चावच। ठीक है, तो जैसे आपको ये प्रश्न या इस तरह का कुछ दिखे कि प्रथम श्रेणी का उच्चावच क्या है या फिर उच्चावच है, तो आप लोग तुरंत अपना मतलब निकाल लीजिए कि ये प्रश्न Geography यानी कि भूगोल का है। ठीक, क्लियर। तो उच्चावच के अंदर क्या होता है कि कुछ चीज़ें आती हैं, ठीक है, जैसे कि जो भूगोल में होती हैं, ठीक है, जो आप लोग फिजिकली देखते हैं, ठीक है, ठीक। और मैं आपको ये भी बता दूं कि प्रथम मतलब कि जो उच्चावच होते हैं, ध्यान से सुनेंगे, ये तीन प्रकार के होते हैं। जो ये उच्चावच है ये आपका भूगोल, जैसे उच्चावच शब्द है तो आप लोग समझ लीजिए कि भूगोल का शब्द है। ठीक है, तो भूगोल में आप लोग तुरंत समझ लीजिएगा उच्चावच तीन प्रकार के होते हैं। ठीक है, ध्यान से सुन लीजिए, प्रथम श्रेणी के, ठीक है, और द्वितीय श्रेणी के और तृतीय श्रेणी के। ठीक है, तो यहाँ पर प्रश्न क्या है कि भाई प्रथम श्रेणी के उच्चावच को बताना है, तो प्रथम श्रेणी के उच्चावच है महाद्वीप एवं महासागरीय, ठीक है, बेसिन, क्लियर। और जो द्वितीय श्रेणी के उच्चावच हैं वो हैं पर्वत पठार एवं मैदान। देखिए जैसे प्रश्न आ गया कि भाई द्वितीय श्रेणी के उच्चावच के नाम बताइए, ऑप्शन आपको दे देंगे तो आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा पर्वत पठार एवं मैदान। देखिए एक ही प्रश्न से आप लोगों के तीन प्रश्नों के उत्तर क्लियर हुए। पहला तो आपने जाना कि उच्चावच तीन प्रकार के होते हैं या तो कितने प्रकार के होते हैं, तो आपने उत्तर जाना तीन प्रकार के होते हैं। प्रथम उच्चावच के अंतर्गत क्या क्या आता है, तो मैंने आपको बताया महाद्वीपीय एवं महासागरीय, और द्वितीय श्रेणी के उच्चावच में आते हैं पर्वत पठार एवं मैदान। ठीक है, तीन प्रश्नों के उत्तर क्लियर हुए, आप लोग समझ सकते हैं कितने हम आप लोगों के लिए मेहनत कर रहे हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है कि पृथ्वी स्थल पर विस्तार कितने प्रतिशत है, मतलब कि जो पृथ्वी है जहां पर आप रहते हैं इस पे जो, ठीक है, स्थल का विस्तार कितना है, ठीक, कितने प्रतिशत है। स्थल का मतलब आप लोग समझ ही रहे होंगे ना, भूमि या फिर, ठीक है, आप लोग कह सकते हैं कि जमीन, भूमि, कुछ भी कह सकते हैं। ठीक है, तो इस बात को ध्यान रखेंगे, स्थल का मतलब जमीन या फिर भूमि होता है। ठीक है, क्लियर। तो कितने प्रतिशत है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, ठीक है, उनतीस ठीक है, ध्यान रखेंगे उनतीस दशमलव तेरह प्रतिशत। क्लियर, सही उत्तर बी नंबर हो जाएगा। अगला है कि पृथ्वी पर महाद्वीपों की संख्या कितनी है। आप लोग महाद्वीप का नाम तो सुना होगा, नाइन्थ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ और बीए में कर रहे हैं तो इसमें भी देखा होगा, ठीक है, आपने महाद्वीप का नाम तो सुना होगा। तो पृथ्वी पर वही बताया गया यहाँ पर क्वेश्चन कि कुल कितने महाद्वीपों की संख्या है, ठीक है, मतलब कुल कितने महाद्वीप हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें जो सही उत्तर है वो आपको टिक करना होगा। तो इन ऑप्शनों में से जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा सात। याद रखेंगे महाद्वीपों की संख्या सात है इन ऑप्शनों में, ठीक है। अगला प्रश्न है कि विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है। तो I hope इसके बारे में आप परिचित भी होंगे और अच्छे से जानते भी होंगे, ठीक है। तो इन ऑप्शनों में से विश्व का जब सबसे बड़ा महासागर है वो है प्रशांत महासागर। याद रखेंगे वो कौन सा है, विश्व का सबसे बड़ा महासागर, ठीक है, प्रशांत महासागर इन ऑप्शनों में से, ठीक है। I hope जान लिया, ठीक है। और इसमें एक और फैक्ट है, इस बात को और ध्यान रखेंगे कि प्रशांत जो महासागर है ये सबसे बड़ा तो है ही और साथ साथ में सबसे गहरा भी है, ठीक है। अगर प्रश्न आ जाए कि विश्व का सबसे जो गहरा महासागर कौन सा है तो वहां पर भी आपको सिलेक्ट करना है महासागर, ठीक है, प्रशांत महासागर। दो प्रश्न इस, इसी प्रश्न से क्लियर हुए हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भाई पृथ्वी पर सबसे गहरा स्थान मेरियाना ट्रेंच, ठीक है, ग्यारह हजार, ठीक है, तैंतीस मतलब यहाँ पर मी लिखा, मी का मतलब आप लोग समझ रहे हैं मीटर, ठीक है, कहाँ स्थित है, मतलब कि बताया जा रहा है पृथ्वी पर सबसे गहरा स्थान मेरियान जो ट्रेंच, ठीक है, ये कहाँ स्थित है। तो आपको ऑप्शन यहाँ पर दिए गए, इनमें जो सही उत्तर है उसको आपको टिक करना होगा, ये सही उत्तर हो जाएगा प्रशांत महासागर, ठीक है, कहाँ स्थित है, प्रशांत महासागर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि संसार का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है इन ऑप्शनों में से, ठीक है। तो आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें जो सही उसको आपको टिक करना होगा, यानी छह नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा कौन सा, ध्यान से सुनेंगे कि केलायु, ठीक है, केलायु याद रखेंगे, ये है ना संस्कार जो संसार है विश्व का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी यही है, ठीक है, केलायु। अगला प्रश्न है कि महासागरों व महाद्वीपों की उत्पत्ति के संबंध में सर्वप्रथम अपना सिद्धांत किस विद्वान ने दिया था? सर्वप्रथम सबसे पहले, तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हम आपको बताने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, सी नंबर, केल्विन, ठीक है। इस जो सबसे मतलब कि सबसे पहले और सर्वप्रथम जो सिद्धांत दिया था उन विद्वान का नाम है केल्विन। किसके उत्पत्ति का संबंध में इन्होंने बताया था? महासागर और महाद्वीप की उत्पत्ति के बारे में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है कि महाद्वीपीय विस्थापन से संबंधित सिद्धांतों में कौन सही है इन ऑप्शनों में से। तो इन ऑप्शनों में से जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी नंबर। इसलिए हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर पहला ऑप्शन भी सही है, दूसरा भी सही है, इसलिए विकल्प ए और बी दोनों सही होंगे, ठीक है। अगला भाई प्रश्न प्रस्तुत है कि निम्नलिखित में से किसका संबंध महाद्वीपीय विस्थापन से नहीं है, ठीक है, किसका संबंध, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है। ये ऑप्शन जो है ना वो है किसके, प्रमुख विद्वान, प्रमुख भौगोलिक, ठीक है, भौगोलिक जिसको आप लोग बोलते हैं विद्वान, ठीक है। तो इन ऑप्शनों में से कौन से हैं जिनका संबंध नहीं? उनका नाम है लोथियन ग्रीन। याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। महासागरों की संख्या कितनी है? अभी आपने जाना था वहाँ पर कि जो महाद्वीपों की संख्या, अब यहाँ पर आप जान रहे हैं कि महासागरों की संख्या कितनी है, ठीक है। तो दस नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा? चार नंबर, ठीक है, क्योंकि सी नंबर सही होगा, क्योंकि महासागरों की जो संख्या है वो है कितनी? चार, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मौना लोवा एक उदाहरण है, किस चीज़ का उदाहरण है भाई? एक सक्रिय ज्वालामुखी का है या फिर प्रसुप्त ज्वालामुखी का है? तो इन ऑप्शनों में से सही उत्तर कौन सा होगा? तो इन ऑप्शनों में से सही उत्तर हो जाएगा एक सक्रिय ज्वालामुखी है मौना लोवा, याद रखेंगे, ठीक है। अगला है कि गोंड गोंडवान लैंड में कौन कौन से भूखंड शामिल थे? ठीक है, कौन कौन से भूखंड शामिल थे? तो भाई उत्तर अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, फिर दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप, उत्तरी अमेरिका, तो कौन कौन से भूखंड शामिल थे जो कि आपके समस्त प्रस्तुत है। इनमें जो सही उत्तर हो जाएगा वो आपको टिक करना है। तो सही उत्तर हो जाएगा दक्षिण अमेरिका, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया तथा प्रायद्वीपीय भारत शामिल है। किसमें? गोंडवान लैंड में, भूखंड में जो शामिल है वो इसी नंबर सही उत्तर होगा। अगला है भाई कि ठीक है, लारेंसिया में कौन कौन से भूखंड शामिल थे? तो इसमें आपको सही उत्तर बताना, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यूरोप, उत्तरी अमेरिका और एशिया ये शामिल हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भाई प्लेट, ठीक है, विवर्तनिकी सिद्धांत का आधार है, कौन सा सिद्धांत है आपको बताना। तो चार जो चौदह नंबर प्रश्न है इसका सही उत्तर हो जाएगा कौन सा? महाद्वीपीय विस्थापन, याद रखेंगे ये है प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत का आधार, महाद्वीपीय विस्थापन। क्लियर। अगला है कि प्लेट शब्द का प्रयोग करने वाले विद्वान कौन से हैं? तो प्लेट शब्द का प्रयोग करने वाले विद्वान का नाम है टुजो विल्सन, याद रखेंगे टुजो विल्सन। क्लियर। अगला है कि प्लेटों के कितने भाग होते हैं? ठीक है, प्लेटों के कितने भाग होते हैं? तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए, जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा? तीन, ठीक, क्योंकि सी नंबर टिक करेंगे क्योंकि कितने भाग हैं? तीन। क्लियर। अगला प्रश्न है कि जब महासागरीय प्लेट दूसरी महासागरीय प्लेट से टकराती है, मतलब कि एक महासागर से जब प्लेट जो है वो दूसरी महासागर प्लेट से टकराती है तो क्या होता है? भूकंप आता है, ज्वालामुखी विस्फोट होता है, या फिर पर्वत का निर्माण होता है, या फिर उक्त सभी क्रियाएं होती है। तो सत्रह नंबर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ज्वालामुखी विस्फोट होता है। जब एक महासागरीय प्लेट दूसरे महासागरीय प्लेट से टकराती हैं तो वहाँ पर ज्वालामुखी विस्फोट होता है। याद रखेंगे, कन्फर्म है, प्रश्न आपकी परीक्षा में फंसेगा।
भैया अगला प्रश्न है कि पर्वत निर्माण की कौन सी अवस्था नहीं होती है इन ऑप्शनों में से? तो इनमें जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अपरदन अवस्था जो है ना वो पर्वत निर्माण की अवस्था नहीं होती है, इसलिए सही उत्तर ये होगा। प्लेटों में संचलन का क्या कारण नहीं है? ठीक है, यहाँ पर संचलन का क्या कारण नहीं है, मतलब कि एक नहीं कारण है कौन सा? तो 19 नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, इसका सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर, ज्वालामुखी एवं भूकंप के कारण। ठीक है, ये कारण नहीं है। अगला प्रश्न है कि सर्वप्रथम किस विद्वान ने सागर नितल के प्रसरण की, ठीक है, प्रसरण की व्याख्या की है? किस चीज की? सागर नितल के प्रसरण की। तो कौन से विद्वान है भैया? तो उन विद्वान का नाम है, याद रखेंगे, विल्सन नाम है, सॉरी, प्रश्न नंबर सर्वप्रथम किस विद्वान ने सागर नितल के प्रसरण की व्याख्या की है? ठीक है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर हैरी हैश। ठीक है, हमने क्वेश्चन पे ध्यान नहीं दिया इसलिए वो हम विल्सन बता रहे थे, मैंने दोबारा क्वेश्चन पढ़ा तो मुझे ध्यान नहीं, ये होगा हैरी, ठीक है, हैरी हैश जी हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है कि पृथ्वी पर बड़ी प्लेटें पाई जाती हैं कितनी? तो 21 नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 6। ठीक है, अगला प्रश्न है कि भाई प्लेट, ठीक है, विवर्तनिकी का क्या अर्थ है? तो 22 नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अवतलीय दृढ़ भूखंड का निर्माण होता है प्लेट विवर्तनिकी का अर्थ। ठीक है, अगला कि पृथ्वी की सबसे या फिर पृथ्वी की बड़ी प्लेटों में कौन शामिल नहीं है? पृथ्वी की जो बड़ी प्लेटें हैं उनमें कौन शामिल नहीं है इन ऑप्शनों में से? इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अरेबियन प्लेट शामिल नहीं है, बाकी सब है। ठीक है, अगला है, अगला प्रश्न है कि 24 नंबर की विनाशात्मक प्लेट किनारों का निर्माण होता है। ठीक है, कैसे होता है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन देंगे, सही उत्तर हो जाएगा इसमें सी नंबर। ठीक है, महाद्वीपीय तथा महासागरीय किनारे आपस में टकराते हैं तब, ठीक है, विनाशात्मक प्लेट का निर्माण होता है। क्लियर। अगला है कि रॉकी तथा एंडीज पर्वतों की रचना का कारण था, कौन सा कारण था? तो 25 नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि ये सभी कारण थे इसलिए डी नंबर सही उत्तर होगा। ओके, अगला भैया प्रश्न है कि भूकंप मूल क्या है? तो ऑप्शन यहाँ पर आपको चार दिए गए हैं। तो जो भूकंप मूल है वो होता है पृथ्वी के अंदर वह स्थान जहाँ भूकंपीय लहरों की उत्पत्ति होती है, उसे ही हम कहेंगे भूकंप मूल। ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाएगा बी नंबर, याद रखेंगे। अगला है कि भूकंप जो है ना, इसका मापन किस यंत्र से किया जाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, जनरली क्वेश्चन है आपके जनरल नॉलेज, अगर किसी आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं या फिर किसी चीज़ की भी तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी कंपलसरी और महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है, तो भूकंप का जो मापन आ, का यंत्र है वो है, याद रखेंगे, उसका नाम है सिस्मोग्राफ। ठीक है, तो भैया अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि समान भूकंपीय तीव्रता वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को क्या कहा जाता है? तो 28 नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा? आइसो, ठीक है, आइसो सेस्मिल लाइन कहा जाता है, ठीक है। कोई इतना महत्वपूर्ण प्रश्न नहीं है, लेकिन प्रश्न है तो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अगला है कि भूकंप की तीव्रता को नापने वाले पैमाने का क्या नाम है, या फिर पैमाने का नाम बताइए। ये भी हाई लेवल का, टॉप लेवल का क्वेश्चन एग्जाम के लिए, तो इसको जरूर नोट करेंगे, ठीक है। उस नापने वाले पैमाने का नाम है, याद रखेंगे। उनतीस नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका सी, क्योंकि दो हैं, एक रिक्टर स्केल है, दूसरा मर्केली स्केल है, ये दोनों हैं, इसलिए सही उत्तर ए और बी दोनों होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि विश्व में सर्वाधिक भूकंप जो भूकंप है किस मेखला में आते हैं, ठीक है। पर प्रशांत मेखला में, मध्य महाद्वीपीय मेखला में। तो चार ऑप्शन है जो तीस नंबर प्रश्न का आ, मतलब राइट आंसर हो जाएगा। मैं आपको बता दूं विश्व में सर्वाधिक जो भूकंप है वो परि प्रशांत मेखला में आते हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे। बहुत ही जो कॉमन और जनरली प्रश्न है एग्जाम के लिए, ध्यान से सुन लीजिए, ठीक है, बाद में आपको शायद ही कोई बताए। अगला भैया प्रश्न प्रस्तुत है कि भारत में सबसे कम भूकंप प्रभावित क्षेत्र माना जाता है, मतलब कि बहुत कम वहाँ पर भूकंप के चांस रहते हैं, ठीक है। तो इकतीस नंबर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। ये है ना प्रायद्वीपीय पठारी क्षेत्र में भूकंप आने की कम, ठीक है, आ, मतलब कि बहुत ही कम चांस रहते हैं, क्लियर। अगला है कि आ, भारत को वर्तमान में कितने भूकंपीय जोन में विभाजित किया जाता है, ठीक है, आ, किया गया है। तो बत्तीस नंबर का सही उत्तर हो जाएगा option number B, sorry sorry mistaking, फिर से पढ़ते हैं क्वेश्चन। भारत को वर्तमान में कितने भूकंपीय जोन में विभाजित किया जाता है, ठीक है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो हो जाएगा चार, ठीक है, कितने में? चार में, यानी कि बी नंबर सही उत्तर। अगला प्रश्न है कि ज्वालामुखी विस्फोट के समय निकलने वाली गैसों में सर्वाधिक मात्रा किसकी होती है? ध्यान सुनेंगे, जब ज्वालामुखी विस्फोट होता है तो उसमें सबसे ज़्यादा जो गैस पाई जाती है वो कौन सी है? चार ऑप्शन है, सल्फर, हाइड्रोजन, वा, जल वाष्प, कार्बन डाइऑक्साइड। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उसमें सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है? ध्यान से सुनेंगे, उसमें पाया जाता है क्या, बताइए आप सब कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। इस प्रश्न का राइट आंसर उसमें पाया जाता है जल वाष्प, क्लियर। अगला कि निम्नलिखित में से कौन ज्वालामुखी के कारण बनी आंतरिक स्थलाकृति नहीं है? तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कल्डेरा। कौन सी स्थलाकृति नहीं है? कल्डेरा। अगला है कि भाई निम्नांकित में से या निम्नलिखित में से कौन ज्वालामुखी के कारण नहीं बाह्य स्थलाकृति नहीं है? तो इस ऑप्शन का जो मतलब कि इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वो है सिल, ठीक है, ये स्थलाकृत नहीं है। कौन सी? सिल।
अगला भैया प्रश्न है कि अग्नि विलय, अग्नि वलय मेखला, जिसको रिंग ऑफ फायर बेल्ट बोला जाता है, ये पाई जाती है कहाँ पर? तो 36 नंबर का प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा? सी, परिप्रशांत महासागरीय पेटी में पाई जाती है, ठीक है। अगला है कि ओल्ड फेथफुल विश्व प्रसिद्ध गीजर, यानी जिसको गर्म का, गर्म जल का स्रोत कहा जाता है, ये कहाँ पाया जाता है? तो सैंतीस नंबर का जो सही उत्तर हो जाएगा, याद रखेंगे महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके सभी के एग्जाम के लिए, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा? सी, संयुक्त राज्य अमेरिका में। अगला कि भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किसे कहा जाता है? ठीक है, तो उसको कहा जाता है, ठीक है, अस्ट्राम्बोली को, ठीक है, अस्ट्राम्बोली को, अस्ट्राम्बोली, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भाई मुख के चारों ओर बेसेल्टिक, ठीक है, बेसेल्टिक लावा जमने से बनता है, क्या बनता है? तो उनतालीस नंबर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वो बनता है लावा गुम्बद, ठीक है, लावा गुम्बद। अगला कि विश्व के सर्वाधिक ज्वालामुखी पाए जाते हैं, विश्व के सर्वाधिक ज्वालामुखी पाए जाते हैं जापान द्वीप में, या फिर ऑस्ट्रेलिया द्वीप समूह में, या फिर इंडोनेशिया द्वीप में, या फिर फिलीपींस द्वीप में। तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे, प्रश्न परीक्षा में आने की पूरी उम्मीद है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा जाप, कहाँ पर आते हैं? जापान द्वीप में। विश्व में सर्वाधिक ज्वालामुखी जापान द्वीप में आते हैं, आप लोग नाम अपने पेपर में भी सुना होगा, ठीक है। अगला कि विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखेंगे, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है। सही उत्तर हो जाएगा इसका राइट आंसर कोटोपैक्सी, ठीक है, कोटोपैक्सी जो है विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी है। अगला है कि भाई सबसे अधिक विस्फोटक प्रकार का ज्वालामुखी उद्गार है, ठीक है, हवेन प्रकार का, बेल्कियन प्रकार का, या फिर प्लिनियन प्रकार का, या फिर विसुवियस तुल्य। तो बयालीस नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। कौन सा हो जाएगा? बयालीस, सॉरी बयालीस नंबर जो प्रश्न दिख रहा है इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। याद रखेंगे जो सबसे अधिक विस्फोटक प्रकार का ज्वालामुखी उद्गार है वो है, ठीक है, ठीक है, फिलिपनियन प्रकार का, ठीक है। अगला एक ज्वालामुखी जो लंबे समय से सुसुप्त हो तथा निकट भविष्य में उसके जागृत होने की संभावना हो, वो क्या कहलाता है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा? सी, उसको कहेंगे प्रसुप्त, सी नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि जिसको बोलते हैं कभी-कभी आप लोग गीजर बोलते हैं, जिसको बोला जाता है उष्णोत्सव, किसे कहा जाता है? तो चौवालीस नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, गर्म जल स्रोतों, स्रोत को। अगला है कि दस हजार धुआरे की घाटी स्थित है, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर, वो है अलास्का में। कहाँ पर है? अलास्का में। अगला है कि भाई निम्नलिखित में से कौन पर्वत की विशेषता नहीं है, एक इनमें से कौन सी नहीं है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वो है शीर्ष मेज की तरह समतल हो, शीर्ष मेज की तरह समतल हो, ये पर्वत की विशेषता नहीं है, क्योंकि भाई समतल तो रहता नहीं पर्वत।
अगला है कि भाई पृथ्वी के कितने प्रतिशत भूभाग पर पर्वत का विस्तार है, मतलब कि जो पृथ्वी है इनमें कितने परसेंट जो है ना वो पर्वत हैं, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सत्ताईस प्रतिशत। जहाँ तक इन आप मुझे जानकारी और ये ऑप्शनों में से जो सही उत्तर होगा वो सत्ताईस प्रतिशत होगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में करीब करीब मैंने आपको फिफ्टी यानी कि पचास क्वेश्चन बताए, हालांकि दो तीन क्वेश्चन कम थे वो कवर करा देंगे। और इसी तरह के क्वेश्चन आपकी परीक्षा में पूछे जाएंगे और भी क्वेश्चन हम आप लोगों के समक्ष पेश करेंगे। और अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो मैसेज कर दीजिएगा व्हाट्सएप पे। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।